food licence kaise बनवाए, इससे जुड़े सभी सवाल जो आपके मन में उठ रहे हैं, जैसे इसके लिए कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है, यदि लाइसेंस बनवाते हैं तो कितनी फीस देनी होगी, और इसमें लाइसेंस के तीन प्रकार कौन कौन से होते हैं, लाइसेंस बनने में कितने दिन लगते हैं, और ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, इन सभी प्रश्नों के उत्तरों को जानने के लिए इस वीडियो में बने रहे। fssai का फुल फॉर्म है Food Safety and Standard Authority of India, और इसे हिंदी में भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण कहते हैं। आपको बता दें कि यह भारत सरकार की एजेंसी है। fssai इस बात की जांच करता है कि आपके खाने पीने की क्वालिटी कैसी है, उसमें किसी केमिकल का उपयोग तो नहीं किया जा रहा है, और भोजन का रंग और महक कैसी है। ये सभी जांच सही होने पर ही उस विक्रेताओं को fssai के द्वारा एक लाइसेंस प्रदान किया जाता है, और साथ में समय समय पर रिटेलर और होलसेलर के खाद्य पदार्थों की जांच भी यही करता है। इसमें लाइसेंस को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, जैसे पहला बेसिक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, दूसरा स्टेट लाइसेंस, तीसरा सेंट्रल लाइसेंस। और इन तीनों लाइसेंस की फीस भी अलग अलग होती है। पहले हम इनको एक एक करके समझ लेते हैं। बेसिक रजिस्ट्रेशन, यदि आप 12 लाख से नीचे का बिजनेस करते हैं तो आपको fssai के बेसिक लाइसेंस की आवश्यकता होगी, लेकिन इसमें आपको लाइसेंस नहीं दिया जाता, केवल एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाता है, इसी से आपका काम हो जाएगा। ये उनके लिए है जो अपना बिजनेस घर से करते हैं, जैसे उदाहरण के लिए मिर्ची पाउडर, अचार। दूसरा है स्टेट लाइसेंस। इसके नाम से ही पता चल जाता है कि जो अपना बिजनेस एक स्टेट के अंदर करना चाहता है वही इसमें आवेदन करे। यदि आपका बिजनेस 12 लाख से अधिक लेकिन 20 करोड़ से कम है, तब आपको स्टेट लाइसेंस के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। लेकिन जो लोग विभिन्न राज्यों में अपने ब्रांच खोलना चाहते हैं उनको हर राज्य के लिए एक लाइसेंस बनवाना होगा, उदाहरण के लिए होटल, रेस्टोरेंट्स इत्यादि। तीसरा है सेंट्रल लाइसेंस। यह लाइसेंस उन सभी के लिए है जो 20 करोड़ के आसपास का बिजनेस करते हैं या खाद्य उत्पादों का आयात या निर्यात करते हैं। अगर आपके बिजनेस की ब्रांच कई राज्यों में फैली हैं तो आपको सेंट्रल लाइसेंस की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि इस लाइसेंस की मान्यता हर राज्य में होती है। यह लाइसेंस सभी राज्यों में काम कर देगा। उदाहरण से समझते हैं, यदि आप भारत की मिर्ची को दुबई में बेचना चाहते हो तो सबसे पहले आपको सरकार से सेंट्रल फूड लाइसेंस प्राप्त करना होगा। लाइसेंस मिलने के बाद आप मिर्ची को निर्यात कर सकते हो। आप जानते हैं लाइसेंस फीस कितनी देनी होगी। जैसे बेसिक रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको दो हजार रुपये फीस देनी पड़ती है। यदि एक साल के बाद आप रजिस्ट्रेशन को रिन्यूअल कराना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको इतनी ही फीस देनी होगी। आप जानते हैं स्टेट लाइसेंस फीस। स्टेट का लाइसेंस बनवाने के लिए आपको तीन हजार रुपये या पाँच हजार रुपये फीस देनी होगी।
जैसे अगर आप भोजन सर्व करने वाले फूड बिजनेस ऑपरेटर बनते हो, जैसे स्कूल कैंटीन के सहित college, office, club, restaurant, boarding house आदि के लिए दो हजार रुपये फीस रखी गई है। लेकिन अगर आप फाइव स्टार होटल के लिए लाइसेंस बनवाना चाहते हो तब आपको पाँच हजार रुपये की फीस देनी होगी। अगर दूध की बात करें तो एक मीट्रिक टन दूध या 501 से दस हजार लीटर दूध का उत्पादन करता है, तब आपको हर साल पाँच हजार रुपये फीस चुकानी पड़ती है। अगर आप दो दशमलव पाँच एम पी से 500 मीट्रिक टन दूध के लिए आपको हर साल तीन हजार रुपये फीस चुकानी पड़ती है। यदि एक साल के बाद आप लाइसेंस का रिन्यूअल कराना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको इतनी ही फीस देनी होगी। एक बात और, मैंने अभी जो भी फीस बताई है वह सभी स्टेट लाइसेंस के लिए है। साथियों, सेंट्रल लाइसेंस बनवाने के लिए फीस सात हजार पाँच सौ रुपये निर्धारित की गई है। यह एक साल की फीस है। यदि एक साल के बाद आप लाइसेंस का रिन्यूअल कराना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको इतनी ही फीस देनी होगी। अगर आप लाइसेंस में कुछ करेक्शन करवाना चाहते हो तो तब भी आपको सात हजार पाँच सौ रुपये की फीस देनी होगी। लाइसेंस के लिए आपको कुछ दस्तावेज भी आवेदन के साथ देने होते हैं। आइए जानते हैं। आवेदक का पासपोर्ट साइज फोटो, पहचान पत्र जैसे PAN card, driving licence, voter ID card, पते का प्रमाण पत्र, घोषणा पत्र, व्यक्ति के नाम और पते के साथ अथॉरिटी लेटर। लाइसेंस प्राप्त करने में कितने दिन लगते हैं? आवेदन जमा होने के बाद लाइसेंस प्राप्त करने में आपको 45 से 60 दिन लगते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करें? आप घर बैठे अपने बिजनेस के लिए फूड लाइसेंस ले सकते हैं, लेकिन 3 अक्टूबर से इसके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऑप्शन को चेंज कर दिया गया है। यदि आप फूड लाइसेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।